यदि आप भी Photoshop में किसी डार्क स्किन या फिर ब्लैक कलर को गोरा कलर करना सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए है। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम पुष्पराज साहू है और मेरा YouTube channel education pushpraj में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे किसी डार्क स्किन या फिर ब्लैक कलर को गोरा कैसे करते हैं, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में पाँच स्टेप के सहायता से। यदि आप अच्छे से सीखना चाहते हैं तो वीडियो को बगैर स्किप के देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो चलिए सबसे पहले आप Photoshop पे क्लिक करके Photoshop ओपन कर लेंगे और आज की इस वीडियो में जानेंगे काला स्क्रीन या फिर ब्लैक कलर को गोरा कलर करना। तो इसके लिए चलिए सबसे पहला step number one, photo open करते हैं। डबल क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे और कर लेंगे ओपन। ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर आपका पहला काम होगा कंट्रोल प्लस जे। जी हाँ, कंट्रोल प्लस जे कर लेंगे। यहाँ से एक लेयर का प्रतिलिपि बन जाता है, इससे कि हमारा मूल फोटो सुरक्षित रहता है। या आप चाहें तो यहाँ से फोटो को ऐसे हाइड भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है, और नहीं करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए स्टेप नंबर दो की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमको चले जाना है, ये देखिए लेयर ब्लॉक में, और यहाँ से फिर एग्जिस्ट लेयर पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से चले जाएंगे सॉलिड कलर। सॉलिड कलर में आ जाने के बाद यहाँ से आपको येलो कलर पे ऐसे क्लिक कर लेंगे। फिर यहाँ से स्किन कलर से मिलता जुलता आप येलो और वाइट कलर के कॉम्बिनेशन से ऐसे आप ये कलर सेलेक्ट कर लेंगे, चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इतना कर लेने के बाद कर लेते हैं ओके। अब स्टेप नंबर तीन, यहाँ पर आप control plus I button press कर लेंगे। उसके बाद आप ब्रश टूल पे आ जाएंगे यहाँ पर, और यहाँ से हम लोग याद रखिएगा ब्रश का साइज़ को आप चाहें तो यहाँ से भी छोटा बड़ा ऐसे करके कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से मोड से हमको कुछ नहीं करना है, नॉर्मल ही रहने देंगे, और ब्रश की ओपेसिटी को हंड्रेड और फ्लो को भी हंड्रेड रहने देंगे, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब फोटो को हम लोग थोड़ा सा जूम कर लेंगे। फोटो को जूम करने के लिए control plus plus button press करेंगे अपने कीबोर्ड से, तो ये देखेंगे फोटो क्या होता है, जूम हो जाता है। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, कलर फिल कर देना है इस प्रकार से। तो इसको आप ऐसे करते जाएंगे, कलर फिल होते जाएगा। ये देखिए मैं ड्रैग करते जा रहा हूँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो भी चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर स्क्रॉल करके फ़ोटो को ऊपर कर लेंगे और यहाँ पर देखेंगे ये जो हाथ है इसको भी इस प्रकार से कलर फिल कर लेंगे। जितना भी एरिया स्किन दिखाई दे रहा है उसको ब्रश से हम लोग ऐसे कलर फिल कर देंगे। अब एक बार आप और कंफर्म कर लीजिए। देखिए हमने यहाँ पर पूरे स्क्रीन जितना भी स्क्रीन दिखाई दे रहा था उसको हमने कलर फिल कर दिए हैं। अब इतना कर लेने के बाद बस आपको नेक्स्ट स्टेप पे चले जाना है और यहाँ step number four, set the blending mode, यहाँ पे आप चले आएंगे और यहाँ से हमको सॉफ्ट लाइट पे क्लिक कर लेना है। तो इस प्रकार से देखेंगे अभी कलर लाइट तो हो गया है लेकिन हाईलाइट ज़्यादा हो रहा है, तो इसको सेट करने के लिए पुनः स्टेप नंबर फाइव की ओर आगे बढ़ते हैं और इस लेयर को जितना एरिया पे हमने कलर फिल किए हैं उस एरिया को सेलेक्ट करने के लिए आप यहाँ पर कंट्रोल प्लस क्लिक कर सकते हैं, तो इस प्रकार से सेलेक्ट हो जाता है। या फिर आप इसको सेलेक्ट करने के लिए पुनः सेलेक्ट मेन्यू में चले जाएंगे, लोड सिलेक्शन में चले जाएंगे, फिर कर लेंगे ओके। तो इस प्रकार भी सेलेक्ट आप कर सकते हैं। सेलेक्ट कर लेने के बाद अब इसका जो कलर ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है इसको सेट करने के लिए पुनः हम लोग चले जाएंगे एडजस्ट लेयर, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग लेवल सेट कर लेते हैं। जी हाँ, यहाँ से हम लोग फोटो की ब्राइटनेस लाइट को कम ज़्यादा सेट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग करते हैं। इस प्रकार से देखिए इस साइड को करने पे लाइट ज़्यादा हो रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, लाइट ज़्यादा है तो इसको हम लोग ऐसे ड्रैग करके थोड़ा एडजस्ट करते हैं। यहाँ से भी देख लो हम लोग इस प्रकार से फ़ोटो को लाइट कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो लगभग प्रॉपर मैं इतना कर लेता हूँ और यहाँ से भी ऐसे कर लेते हैं हल्का सा, और यहाँ से कर लेंगे ऐसे, फिर कर लेते हैं ओके। आप अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग करिएगा। फिर पुनः वहीं पर चले जाएंगे और यहाँ से हम लोग इस बार लेते हैं ह्यू सैचुरेशन, इस पर क्लिक कर लेते हैं। ह्यू सैचुरेशन का प्रयोग होता है कलर सेट करने के होता है। जी हाँ, तो यहाँ से देख लीजिए, आप ऐसा चाहें तो ये अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग इसको भी आप एडजस्ट करके देखिएगा जिसमें कि आपका फ़ोटो अच्छा लगे। तो ये देखिए मेरा जो फ़ोटो है इधर में ख़राब लग रहा था, उसको मैं यहाँ से कम कर दे रहा हूँ और लाइट को भी आप यहाँ से ऐसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए मैं इतना रहने देता हूँ, कर लेते हैं ओके। और ये जो कर रहे हैं लाइट कम ज़्यादा, ये सबको आप सेलेक्ट करके ही करना चाहिए। देख लीजिए सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, कंट्रोल प्लस क्लिक। उसके बाद पुनः यहीं पे चले जाते हैं और कर लेते हैं color balance. तो यहाँ से भी हम लोग फ़ोटो का कलर को ऐसे परफेक्ट बना सकते हैं। मेरे हिसाब से ये परफेक्ट हो चुका है और कर लेते हैं ओके। तो इस प्रकार आप पांच स्टेप को फॉलो करके आसानी से ब्लैक या फिर डार्क स्क्रीन को गोरा कर सकते हैं। पहले हमारा फोटो ऐसा था, अब ऐसा हो गया है।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप Photoshop में फोटो को गोरा करना सीख गए होंगे। यदि किसी प्रकार का कोई दिक्कत होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी समस्या को बता सकते हैं। साथ ही ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। इसी तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।